अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम थर्ड इफेक्टिव डिज़ाइन कॉन्सेप्ट पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है इंटरेक्टिंग। ऑफ कोर्स जब हम बच्चों की क्लासरूम में हैं या बड़ों की क्लासरूम में हैं तो हमें मल्टीपल किस्म के इंटरेक्शन नज़र आते हैं और हम ये जानते हैं कि लर्निंग तो ऐसे ही सोशल एक्टिविटी है। किस किस से आपका इंटरेक्शन होता है? Number one teacher student interaction, number two student student interaction. So पहले हम ये देखते हैं कि इंटरेक्टिंग जो है कॉन्सेप्ट नंबर थ्री रिटन फॉर्म में है क्या और इसका मायने क्या है। So children literacy learning influenced by social interaction during the manipulative literacy tool. Uh, जो बच्चों की लिटरेसी लर्निंग होती है वो डेफिनेटली उस पर इफ़ेक्ट पड़ता है कैसे बच्चे सोशलाइज होते हैं क्लास में और कैसे मिलजुल के जो भी क्लास के अंदर लिटरेसी टूल्स अवेलेबल होते हैं उन्हें इस्तेमाल करते हैं और वो दूसरों को इस्तेमाल करते देखते हैं, चाहे वो उनके दोस्त हों चाहे वो उनके टीचर्स हों। हमारे पास एक रिसर्च यहाँ पे मौजूद है। उस रिसर्च का कहना ये है कि जब बच्चे आ, छोटे बच्चे लिटरेसी रिसोर्सेज को देख रहे होते हैं कि वो किस तरीके से उनके टीचर्स इस्तेमाल कर रहे हैं, दूसरे बच्चे इस्तेमाल कर रहे हैं ट्रेडिशनल रीडिंग में, ट्रेडिशनल राइटिंग में, तो वो उसको प्रिटेंड प्ले में करके देखते हैं, उसे आ, आपके सामने करके दिखाते हैं और उसे करने में थोड़ा बहुत फ़ख्र महसूस करते हैं। अब बच्चों के जो लिटरेट बिहेवियर हैं वो बहुत से फैक्टर से इन्फ्लुएंस हो सकते हैं और उसके अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ें आती हैं कि जो क्लासरूम का एनवायरनमेंट है उसमें किस किस्म का प्रिंट मटेरियल अवेलेबल है और किस तरीके से वहाँ पे जो एडल्ट यानी टीचर है वो उस प्रिंट मटेरियल को प्रॉपर तरीके से बच्चों को पढ़ के सुना रहा है या पढ़ते हुए दिखा रहा है और डेमोस्ट्रेट कर रहा है कि ये मटेरियल कैसे पढ़ा जाता है और ये लिटरेट बिहेवियर रीडिंग का कैसे डिस्प्ले किया जाता है। इंटरेक्टिंग के अंदर हमारे पास सबसे पहले आ जाता है कि जो हम नॉलेज एक्वायर करते हैं लिटरेसी इंटरेक्शन में, डेफिनेटली उसके अंदर जैसे बच्चे देखते हैं कि बड़े इन चीज़ों को इस्तेमाल कर रहे हैं, डिक्शनरी को इस्तेमाल कर रहे हैं या कुकिंग बुक को इस्तेमाल कर रहे हैं या वाइट बोर्ड पे लगी हुई इंस्ट्रक्शंस को इस्तेमाल कर रहे हैं, आ, वो वही लैंग्वेज बड़ों से सीख लेते हैं और आपस में उसको इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। हमें यहाँ पे एक चीज़ याद रखनी चाहिए कि जब हम अर्ली ईयर के क्लासरूम में होते हैं तो वो बच्चे पैसिव बच्चे नहीं होते जो आपकी इंस्ट्रक्शंस चुप करके सुनेंगे या वो ये सुनेंगे कि जनाब ये क्या लिखा है, इस वर्ड की क्या मायनिंग है या इस एरो जो है ये किस डायरेक्शन की तरफ इशारा कर रहा है। बुनियादी तौर पे हम उनके साथ ऐसे चलते हैं कि वो और हम इक्वली जानते हैं और वो वो सब कुछ कर सकते हैं जो हम कर रहे हैं और हमें उन्हें बहुत ज़्यादा इंस्ट्रक्शन या सख्त इंस्ट्रक्शंस देने की ज़रूरत नहीं है। They are equally capable. और एक पॉजिटिव इन्वायरमेंट एक लिटरेसी डेवलपमेंट के लिए क्लासरूम के अंदर डेवलप कर देता है। अब स्ट्रैटेजीज़ क्या हैं लिटरेसी लर्निंग के लिए जिसके अंदर हम बच्चों को इनवाइट कर सकते हैं, मोटिवेट कर सकते हैं कि वो लर्न करें। तो हमारे अंदर आ, हमारे पास एक एग्जांपल यहाँ पे है। फ्रैंक स्मिथ ने 1988 में बताया है कि बच्चे जो हैं लिटरेसी स्किल तब इफ़ेक्टिवली डेवलप करते हैं जब उनके पास थ्री इंटरेक्टिव कंडीशंस मौजूद होती हैं क्लासरूम के अंदर। अब ये इंटरेक्टिव कंडीशंस जो हैं टीचर टू स्टूडेंट और स्टूडेंट टू स्टूडेंट मौजूद होंगी। सबसे पहले किसी फॉर्म ऑफ डेमोन्स्ट्रेशन, दूसरा किसी तरीके की इंगेजमेंट, तीसरा सेंसिटिविटी। तो हम शुरू करते हैं डेमोन्स्ट्रेशन से और आपको इससे और क्लियर हो जाएगा कि डेमोन्स्ट्रेशन के थ्रू ये लिटरेसी स्किल्स बच्चों में कैसे डेवलप की जा सकती हैं। हम इसे डिस्प्ले करें, बाकायदा टीचर करके दिखाए। जब टीचर आ, बच्चों के सामने और टीचर के पास एक्सेस होती है लिटरेसी टूल की, तो वो एक दूसरे को करके दिखाते हैं कि इन चीज़ों को इस्तेमाल कैसे करना है, अखबार कैसे पढ़ना है, आर्टिकल उसमें कहाँ ढूंढना है, न्यूज़ को कैसे देखना है, पिक्चर्स को कैसे देखना है, चीज़ों को कैसे अंडरस्टैंड करना है, टाइटल पेज क्या होता है, किताब का नाम क्या होता है, आप पढ़ने के लिए ऐनक कैसे लगानी है, किताब जो है उर्दू की वो राइट से खोलनी है या लेफ़्ट से खोलनी है, ऊपर से पढ़ना शुरू करना है या नीचे से ऊपर जाना है, पेज किस तरफ टर्न करना है। तो ये तमाम चीज़ें बाकायदा डिस्प्ले करके टीचर दिखाता है, स्टूडेंट दिखाते हैं और फिर वो उसको प्रिटेंड प्ले में इन बिहेवियर को ऑप्ट करते चले जाते हैं। बच्चे लर्न करते हैं किताबों से, लिटरेसी टूल्स से, और तब स्पेशली जब टीचर्स जो हैं अपनी फेवरेट किताबें उनके साथ शेयर करते हैं, रीड आउट करते हैं, उन्हें बताते हैं कि किताबें फेवरेट क्यों हैं, और बच्चे उन किताबों से और अपनी टीचर के इमोशन से डायरेक्टली अटैच होते हैं। या जब टीचर कह के लगाता है और हंसता है उस किताब की सिली सीन पे तो बच्चे भी हंसते हैं, या इमोशनल सीन पे रोते हैं। तो these all are actually part of the demonstration. Another part of a demonstration, अगर कोई बच्चा टीचर के लिए घर से कोई चीज़ लेकर आता है एज अ गिफ्ट, चाहे वो कोई खाने की चीज़ हो, कोई स्टिकर हो, तो टीचर क्या डेमोन्स्ट्रेट कर सकता है जो लिटरेसी स्किल में है? वो उसे एक थैंक यू का कार्ड दे सकता है अगले दिन, या उसकी जहाँ बैठने की जगह है वहाँ पे वो एक बहुत ही अच्छे से कागज़ पे थैंक यू लिख के आ, उसको दे सकता है। दैट्स हाउ बच्चे लर्न कि how to use different card and how to give messages, और इस तरीके से वो ये लर्न करते हैं कि हम किस तरीके से एक दूसरे का शुक्रिया अदा कर सकते हैं। ये लिटरेसी टूल्स भी हैं, टर्म्स भी हैं, और जब टीचर डिस्प्ले करता है दे लर्न इट बेटर। बच्चों को क्या पता चलता है? They understand the value, utility and the purpose of learning to read and write. इस डेमोन्स्ट्रेशन के थ्रू जब टीचर उनके सामने इन मुख्तलिफ चीज़ों को इस्तेमाल करता है, उन्हें बताता है, देन दे लर्न कि इन चीज़ों को किस तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए, इसकी वैल्यू क्या है, इसकी इफ़ेक्टिवनेस क्या है।